तो hello everyone, welcome to SC Defender. Finally एक और वीडियो लेके आ गया और Cisf constable fireman के जो आपके प्रीवियस पेपर में क्वेश्चन पूछे गए थे जीके जीएस सेक्शंस के, वो आज कवर करेंगे, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। आप देखो, अगर आप अप्लाई कर रहे हो इसमें, है ना, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो तो आपको अलग से कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहता है आपका प्रीवियस पेपर कवर करना। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आपको एक लेवल पता चलेगा एग्जाम्स का, ठीक है। रफ आइडिया लग जाएगा कि कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और कैसा लेवल आता है इस एग्जाम का, ठीक है। बाकी आप कोई भी एग्जाम्स की तैयारी करो, वन डे एग्जाम्स की, तो सिलेबस सेम होता है, कुछ अलग से आपको नहीं पढ़ना है, कोई बुक नहीं लेनी है, कुछ भी नहीं करना है, आपने उसी एग्जाम्स की तैयारी करनी है। अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो आपका फोकस एसएससी में रहना चाहिए, इस एग्जाम में नहीं रहेगा। आपको बस प्रीवियस पेपर अटैम्प्ट करना है, ठीक है। तो ये प्रीवियस पेपर मैं आपको डाल भी दूंगा, टेलीग्राम एक लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। उसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं हमारे जो अप्लाई करेंगे इसमें, ठीक है। तो वहाँ पे आपकी क्वेरी वगैरह भी क्लियर हो जाएगी। अगर आपको फॉर्म डालने में कोई दिक्कत आ रही है कुछ भी, तो टेलीग्राम लिंक आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, कोई भी अलग नोटिफिकेशन आएगा तो मैं चैनल पे डाल दूंगा, ठीक है, अपने इसी चैनल। बाकी आज जीके जीएस सेक्शन को कवर करेंगे, है ना, जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं एक रफ आइडिया लग जाएगा आपको, है ना। अच्छे से मैंने कंपाइल किया है और स्टार्ट करते हैं बाकी आज की वीडियो, ठीक है। ये देखो, ये थोड़ा इंग्लिश में रहेगा, है ना, बाइलिंगुअल, वैसे हिंदी में नहीं है क्वेश्चन, बाकी मैं बोलूँगा हिंदी में, इंग्लिश में इतना तो आप समझ जाओगे, ठीक है। <clears throat> तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेंसस का ही क्वेश्चन आ गया। सेंसस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कोई भी वनडे एग्जाम ले लो, सेंसस में आपको भर भर के क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सेंसस। तो इसमें जितने क्वेश्चन पूछे गए थे सेंसस के, वो सारे मैंने एक तरफ कर दिए। सेंसस 2011 के बारे में, तो सेंसस 10 साल में होता है और 2011 का सेंसस सबसे इंपॉर्टेंट है। 2001 से भी आते हैं, बहुत रेयर क्वेश्चन आते हैं, बट 2011 भी आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 10 साल में सेंसस होता है। अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट सेंसस कब हुआ था, 1872 में हुआ था बाय लॉर्ड मायो, ठीक है। अगर आपसे एक पूछा जाता है सिंक्राइज्ड सेंसस कब हुआ था, तो वो 1881 में हुआ था, ये लॉर्ड रिपन के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। ये फर्स्ट सिंक्राइज सेंसस होता है, तो ये दोनों आपको पता होना चाहिए, फर्स्ट सिंक्राइज सेंसस, ठीक है। ये भी पूछ लिया जाता है। बाकी इसमें पूछ रहा है कि what is the literacy rate of India according to the final data obtained from the, तो लिटरेसी रेट जो पढ़ाई की दर होती है, लिटरेसी रेट कितने पढ़े लिखे हैं उसके बारे में पूछा है। लिटरेसी कैसे कैलकुलेट होती है, अभी तक इंडिया में 7 ईयर्स से अगर आप अबव हो और आप रीड एंड राइट कर रहे हो, पढ़ लिख रहे हो, तो आप लिटरेसी रेट की कैटेगरी में आप लिटरेट कहलाए जाओगे, ठीक है। तो फाइनल क्या था, 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग 74.04% था, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है, इसमें अलग से पूछ लिया जाता है मेल का लिटरेसी रेट, तो इट वाज 82.14%। अगर आपसे फीमेल का पूछा जाए तो ये 65.46% था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ऐसा स्टेट बताओ जिसमें सबसे ज़्यादा डिफरेंस था मेल एंड फीमेल में, तो उसका राइट आंसर राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। बहुत बार पूछा गया है एसएससी में, ठीक है। बाकी आपको यूटी, देखो यूटी हो गया आपका, स्टेट हो गया एंड आपका डिस्ट्रिक्ट हो गया, इसमें आपको तीनों को पता होना चाहिए, हाईएस्ट एंड लोएस्ट, ठीक है। तो पहले हाईएस्ट, ये लिटरेसी रेट की बात कर रहा हूँ, एंड लोएस्ट, हाईएस्ट में यूटी में लक्षद्वीप है जिसकी लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है, एंड वैसे ओवरऑल भी सेकंड है, अगर आपसे पूछा जाए ओवरऑल भी सेकंड है। स्टेट में केरला है सबसे हाईएस्ट एंड डिस्ट्रिक्ट में शेरचिप है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट में शेरचिप है। अगर आपसे लोएस्ट पूछा जाए तो लोएस्ट यूटी में दादरा एंड नगर हवेली है, ठीक है, स्टेट में बिहार है एंड अलीराजपुर है आपका डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और लिटरेसी रेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर जगह पूछा जाता है। देखो एक और क्वेश्चन ये रिपीट हो गया है, ये दूसरी शिफ्ट में पूछा गया था जी, इसी एग्जाम में इसी दिन नेक्स्ट शिफ्ट में सेम क्वेश्चन है, केरला का पूछा गया है कि ये पूछा गया है कि जैसे केरला के अपोजिट, सॉरी केरला के अपोजिट कौन सा स्टेट है लिटरेसी रेट के द्वारा में, क्योंकि केरला का सबसे हाईएस्ट है, हमें पता है ninety three point ninety one percent, ये आपको पता होना चाहिए, सबसे हाईएस्ट है, ठीक है, इसका परसेंटेज आपको पता होना चाहिए हाईएस्ट और लोएस्ट का। तो पूछ रहा है इसके अपोजिट कौन सा होगा, इसके अपोजिट होगा बिहार। क्यों? क्योंकि इसका सबसे लोएस्ट है sixty one point eighty percent, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार। इतना सा पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many questions related to name, place of birth, gender, age etcetera were asked in the first census of independent India. अब फर्स्ट सेंसस इंडिपेंडेंट इंडिया का 1951 में हुआ था, उस टाइम पे पूछा गया है कि कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये आपको याद करना पड़ेगा। उस टाइम पे चौदह ऐसे क्वेश्चन थे जिसके बेसिस पे ये पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेम लिटरेसी रेट पे क्वेश्चन है, ये भी किसी और शिफ्ट में पूछा गया था। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे रिपीटेड होते हैं और देखना आपको इसी एग्जाम्स में ये PREVIOUS YEAR PAPER इसी वीडियो से आपको बहुत सारे क्वेश्चन भी रिपीटेड देखने के लिए मिलेंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। According to census 2011 which state is the least literate district, which state is the least district literate district of the country Alirajpur. तो अलीराजपुर के बारे में बता रहा है, ये एक्चुअली में एमपी का है, तो ये पूछ रहा है कि स्टेट का था ये, तो एमपी का था अलीराजपुर, ठीक है। मैंने बताया था डिस्ट्रिक्ट का अलीराजपुर है, ठीक है। लीस्ट में अगर आपसे हाईएस्ट पूछा जाए तो वो शेरचिप हो जाएगा, ठीक है। दोनों आपको डिस्ट्रिक्ट के पता होने चाहिए, इसलिए मैंने पहले ही करवा दिया। नेक्स्ट पे चलते हैं, ये सारे सेंसस का, ठीक है। On the recommendation of which committee liquidity adjustment facility was adopted in the year 2000, sorry ऐसी कमिटीज़ पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो कोई पूछ रहा है कि किस किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लिक्विडिटी लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी को अडॉप्ट किया गया था 2000 साल में। मैं आपको बता दूं, वैसे तो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म के लिए था, ठीक है, बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स के लिए था। आपने कभी न्यूज़ वगैरह में भी देखा होगा, रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो रेट होता है। जो आरबीआई होती है वो कुछ बैंक को लोन पे देती है और कुछ बैंक होता है कुछ पैसा आरबीआई को लोन पे देता है। उसी के रिफॉर्म के रिगार्डिंग था आरबीआई और बैंक का, ठीक है। एक तरह का लोन देता है, जब बैंक आरबीआई को देता है तो इसे रेपो रेट कहते हैं। एक रेट पे देता है, दर पे देता है, एक इंटरेस्ट पे देता है, ठीक है। एक लोन टाइप का होता है, वो इंटरेस्ट उस पर चढ़ता रहता है। बट जब आरबीआई लेती है तो इसे रिवर्स रेपो रेट कहते हैं, It is called reverse repo rate, ठीक है, जब आरबीआई बैंक से लेती है। तो इसी के रिगार्डिंग था, है ना, ये नरसिम्हन कमेटी का था कि जिसमें लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के बारे में बताया गया था, ठीक है। तो मैं आपको एक मोटा मोटा बता दूं, बैंक में जितने भी रिलेटेड कमिटीज़ हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, एक इंपॉर्टेंट, ठीक है। अमिताभ घोष कमेटी, ये देखो, ये जो कमेटी है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसने ये किस लिए था, ये रिव्यू करने के लिए था, जो पेमेंट सिस्टम होती है ना इंडिया में, पेमेंट सिस्टम ऑफ इंडिया को रिव्यू करने के लिए ये कमेटी की आ, क्या बोलते हैं, गठन किया गया था, ठीक है, बनाया गया था। अमिताभ घोष कमेटी कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following banks is not included in the list of nationalise banks. तो आपको सारे नेशनलाइज बैंक्स पता होने चाहिए, वैसे मोटे मोटे पता होंगे। टोटल अभी बारह है नेशनलाइज बैंक हमारे इंडिया में। इसमें से कौन सा नहीं, बैंक ऑफ बड़ौदा भी है, पीएनबी है, CB central bank of India ये भी है। देखो मैं आपको बता देता हूँ सारे मोटे मोटे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट एसबीआई आपको पता होगा, central state bank of India ये हमारा नेशनलाइज है। पंजाब नेशनल बैंक ये भी हमारा नेशनलाइज है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ये भी नेशनलाइज है। एंड बैंक ऑफ इंडिया ये भी नेशनलाइज, ठीक है। ये चार हो गए, ये चार ईजी हैं, आपको पता होंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ये भी नेशनलाइज्ड है। फिर आता है सिक्स में केनरा बैंक, एक आता है UBI union bank of India, इसको यूटीआई से कन्वर्ट मत कर देना, ठीक है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। और एक होता है इंडियन ओवरसीज बैंक। ये आठ हो गए आपके। और और कौन से रह गए, इंडियन बैंक होता है एक, इंडियन बैंक होता है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, ठीक है, यूबीआई, एक यूको बैंक होता है आपका, ये भी नेशनलाइज्ड है। एंड आपका कौन सा रह गया, एसबीआई हो गया, पीएनबी हो गया, central bank of India, bank of India, bank of Baroda, Canara bank, UBI, Indian overseas bank, Indian bank, bank of Maharashtra, UCO bank और एक इंडियन बैंक हो गया आपका। इंडियन बैंक तो हो गया, और कौन सा छूट रहा है भाई, पंजाब, पंजाब एंड सिंध बैंक, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक और पंजाब एंड सिंध बैंक दोनों नेशनलाइज्ड हैं। तो पूरे बारह बैंक्स हैं, इनके नाम आपको पता होने चाहिए। चार तो जैसे इंपॉर्टेंट आपको पहले ही पता चल जाएंगे देख के कि हाँ ये नेशनलाइज बैंक है, बाकी आपको एक मोटा मोटा पता होना चाहिए। आईसीआईसीआई बैंक ये नेशनलाइज बैंक नहीं है, ठीक है, प्राइवेट बैंक है। तो इसका राइट आंसर बताना था, तो ICICI bank is the right answer जो नेशनलाइज बैंक की लिस्ट में नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है, how many languages were listed under the eighth schedule of the Indian constitution on November twenty six nineteen forty nine. तो आपको पता होना चाहिए चौदह उस टाइम पे देख देखो अभी करेंटली हमारे बाईस लैंग्वेजेस हैं जो एट्थ शेड्यूल में, ठीक है। आपको इसकी मैं आपको अब आप इसके बाद कभी भूलेंगे नहीं, ऐसे याद करना है, चौदह प्लस ज़ीरो एक प्लस ज़ीरो तीन प्लस ज़ीरो चार, इसी में आपका सारा कंप्लीट एक्सप्लेन हो जाएगा, ठीक है। चौदह थे हमारे 1949 में जब कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट हुआ था, उस टाइम पे 14 थे, और ये 14 कभी नहीं पूछे जाएंगे आपसे, कभी भी नहीं पूछे जाएंगे। आपसे पूछा जा सकता है ये एक लैंग्वेज जो 1967 में ऐड हुई थी, ये कौन सी थी? It was Sindhi, Sindhi language को ऐड किया गया था, ठीक है। जीरो तीन लैंग्वेज ये 1992 में ऐड की गई थी, इधर नीचे लिख देता हूँ के एम एन, ऐसे आपको पता होना चाहिए। चौथे की मैं बता दूँ, जो चौथी है वो 2004 में ऐड हुई थी, इसको याद करो बी डी एम एस से, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत जगह आपसे पूछा जाएगा बी डी एम एस के बारे में। चार जो 2004 में ऐड हुई थी, के एम एन हुई थी, ये कौन कौन सी थी? It was Konkani, Manipuri और नेपाली, ये तीनों लैंग्वेज आपकी ऐड हुई थी दो हज़ार, सॉरी, नाइनटीन नाइन्टी टू में, तीन लैंग्वेजेस, ठीक है। बी डी एम एस से हो गया बोडो, डोगरी, मैथिली एंड संथली, ठीक है। तो आपकी टोटल कितनी हो गई? बाईस लैंग्वेज एट प्रेजेंट हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल में मेंशन है, ठीक है। तो ऐसे आपको याद करना पड़ेगा, आपको एक ये अगर आप ऐसे देख लोगे ना तो आप नेक्स्ट टाइम कभी भी क्वेश्चन आएगा एट्थ शेड्यूल से रिलेटेड या ऑफिशियल लैंग्वेजेस से रिलेटेड, तो आप कभी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। लैंग्वेज से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, शेड्यूल्स हो गए, आर्टिकल्स हो गए, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें सी I S F में पूछे गए हैं, ठीक है। तो ऐसे आप याद करोगे तो आपका कभी आंसर गलत नहीं होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर था चौदह, क्योंकि उस टाइम पे इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आंसर, बच्चे बाईस लगा के आए होंगे, बट इसका राइट आंसर है चौदह, क्योंकि उस टाइम पे एट शेड्यूल में जब छब्बीस नवंबर को अडॉप्ट किया गया था तो चौदह लैंग्वेजेस हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में थी, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन आ गया, based on the information available till August twenty twenty three how many languages are there in the eight schedule. आप कह रहे हैं एट प्रेजेंट कितनी है, तो बाईस है, ठीक है। पूरा एक्सप्लेन कर दिया, एट शेड्यूल में मैंने बता दिया। हाँ एक और चीज़ मैं बता दूँ, क्लासिकल लैंग्वेजेस पूछ सकता है आपसे। क्लासिकल लैंग्वेजेस कितनी है? छः है टोटल, छः की छः आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तमिल, संस्कृत, कन्नड़, ये सारी साउथ की मिलेंगी आपको, ठीक है। मेघालय, सॉरी मेघालय कह रहा हूँ, मलयालम, उड़िया और तेलुगु, ठीक है। तो ये छः हो गई आपकी, ये छः हमारी क्लासिकल लैंग्वेज है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाईस है, बी डी एम एस का मैंने बता दिया, बी डी एम एस का कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जरूर पूछ सकता है, दो हज़ार तीन में नाइन्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, ठीक है। जो बी डी एम एस का मैंने बताया ना, यही सबसे इंपॉर्टेंट है, जो चार लैंग्वेजेस आपकी लास्ट में ऐड हुई है दो हज़ार तीन में, इसका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ने बताया मैंने ninety second constitution amendment act, ठीक है, इसे भी ज़रूर याद कर लेना। बाकी ये चौदह प्लस आठ ऐसे याद करो तो बाईस लैंग्वेजेस एट प्रेजेंट है। नेक्स्ट पे चलते हैं।
Which of the following languages is the national language of India? हाँ भाई, क्या कौन सी लैंग्वेज है? इंडिया की ऑफिशियल कोई लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। बाकी बाईस लैंग्वेज है, मैंने बता दिया आपको। हाँ, आ, हिंदी का जो बोलते हैं, हिंदी में जो टिक लगाते हैं, it was as per article, as per article 343 हमारा जो है वो क्या कहता है कि जो हिंदी है उस लैंग्वेज को एज पर, uh, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ऑफिसेज वगैरह है, वहाँ पे उसको यूज़ करने के लिए बारे, उसके बारे में बताया गया है हिंदी को, ठीक है। तो इसे कंफ्यूज मत कर लेना, आप हिंदी मत लगा के आ जाना, इंडिया की, India has no official language, national language, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। By which amendment act in 1992 three more ASHAs were added, included in the eight schedule. मैंने आपको उसी टाइम पे बता दिया, के एम एन याद कर लो, ठीक है, 1992 में ऐड हुए थे। इसका अमेंडमेंट भी बता दूँ, seventy second constitution amendment act 1992, ये पता होना चाहिए। के से क्या होता है, कोंकणी। अब कभी भी कोई भी कहीं भी क्वेश्चन आएगा तो आपका कभी गलत नहीं होगा। मणिपुरी एंड नेपाली, ये तीनों लैंग्वेजेस आपकी ऐड हुई थी सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1992 से, ठीक है। एट शेड्यूल के लैंग्वेजेस की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। Under which article does the president have the right to constitute commission regarding the official language? तो बोल रहा है प्रेसिडेंट के पास कौन सा राइट होता है किस आर्टिकल के अंदर कि वो कोई भी कमीशन बना सकता है कोई ऑफिशियल लैंग्वेज को डिक्लेयर करने या फिर उसको कॉन्स्टिट्यूट करने के रिगार्डिंग बता रहा है। तो इसका राइट आंसर है आर्टिकल 344, ठीक है। अ, बाकी रिकॉग्नाइज करने का भी हक है प्रेसिडेंट को। आर्टिकल 347 बोलता है कि जो हमारा प्रेसिडेंट है उसको हक है कि कोई भी स्टेट में अगर कोई, अ, कोई भी लैंग्वेज एक बहुत सारी कम्युनिटी बोल रही है, बहुत लार्ज प्रोपोर्शन बोल रहा है, अगर प्रेसिडेंट उसको भी रिकॉग्नाइज कर सकता है उस लैंग्वेज को एज द स्टेट लैंग्वेज, ठीक है। Any language if it is, अगर इस लैंग्वेज को कोई भी स्टेट में बहुत सारी कम्युनिटी, बहुत सारे लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल अगर बोल रहे हैं तो एक प्रेसिडेंट के पास एक राइट है कि वो रिकॉग्नाइज करवा सकता है इस लैंग्वेज को, ठीक है। आर्टिकल 351 में हिंदी लैंग्वेज को प्रमोशन के बारे में बताया गया है, हिंदी जो हमारी लैंग्वेज है उसको प्रमोट करने के बारे में बताया गया है, ठीक है। आर्टिकल 343 मैंने बता दिया हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज वैसे बोला गया है, ठीक है, यूज़ करने के लिए। और इसमें स्क्रिप्ट के बारे में बताया गया है, आपसे स्क्रिप्ट पूछ सकता है जो हम हिंदी में यूज़ करते हैं देवनागरी, ठीक है, इसके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following book is written by C F Andrews? तो इंडिया का रिनेसेंस, ये बुक सी एफ एंड्रयूज ने लिखी गई थी, ठीक है। एसेज ऑन गीता किसने लिखी थी? औरबिंदो रॉय, औरबिंदो रॉय के द्वारा लिखी गई थी essay on Gita. Indian struggle की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे उनके द्वारा इंडियन स्ट्रगल की बुक लिखी गई थी। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस आपको करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे जिसका कोई कुछ बनता नहीं है भाई, ठीक है, तो इसको डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वरुण मिलिट्री एक्सरसाइज बोल रहा है 2022 का, तो ये फ्रांस के साथ हुई थी इंडिया की, ठीक है। वरुण एक्सरसाइज सारी पता होनी चाहिए। जैसे मैं आपको कुछ बता दूं, जापान की मिलिट्री एक्सरसाइज भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। जापान के साथ इंडिया करता है धर्मा गार्जियन, इधर लिख देता हूँ मालाबार एक्सरसाइज और जिमेक्स, ठीक है। ऐसी श्रीलंका से अगर मैं बोला जाऊँ तो मित्र शक्ति होती है हमारी एक, और एक स्लिनेक्स होती है श्रीलंका से, ठीक है। ब्रिटेन से बहुत सारी होती हैं, एक अजय वारियर हो गई और इंद्रधनुष होती है। तो ये सारी मिलिट्री एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। What is correct about Renuka wetland? कौन सी है भाई रेणुका वेटलैंड? इंडिया की smallest wet smallest wetland site है, ठीक है। कहाँ पे है ये? ये हिमाचल प्रदेश में है, it is in Himachal Pradesh. Sirmaur district है एक, वहाँ पे हिमाचल प्रदेश में हमारी इंडिया की स्मॉलेस्ट वेटलैंड है, ठीक है। India first artificial wetland site अगर पूछा जाए तो ये भोज वेटलैंड है, आर्टिफिशियल वेटलैंड है ये। कहाँ पे है ये? एमपी में है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इंडिया लार्जेस्ट वेटलैंड साइट ये कौन सी है? सुंदरबन डेल्टा हो जाएगी हमारी, ठीक है, वेस्ट बंगाल की। Wetland including India first Ramsar site ये कौन सी है? चिलिका लेक, यही पता होना चाहिए आपको। चिलिका लेक जो उड़ीसा की है वो इंडिया की फर्स्ट रामसर साइट है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी नेक्स्ट पे चलते हैं। The prestigious Jnanpith award given for outstanding achievement literature is given for how many languages? तो कितने लैंग्वेजेस में? अब इसमें आप कंफ्यूज मत जाना, बाईस मत टिक लगा देना, ठीक है। ज्ञानपीठ अवार्ड किसके लिए दिया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले लिटरेचर के लिए दिया जाता है, ठीक है। ये हाईएस्ट लिटरेचर अवार्ड है एक तरह का इंडिया का हमारा, ठीक है। इसमें बाईस लैंग्वेजेस जो हमारी हैं उसके अकॉर्डिंग और प्लस एक लैंग्वेज, एक लैंग्वेज कौन सी? इंग्लिश लैंग्वेज। अगर मैंने आप, आपने वो बाईस लैंग्वेज की अगर लिस्ट देखी हो, जो चौदह की है उसमें इंग्लिश नहीं है, ठीक है। बाकी कहीं पे भी इंग्लिश आपने नहीं देखी होगी, तो इंग्लिश प्लस वन इंग्लिश हो जाती है, तो इसका राइट आंसर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़े इधर उधर टफ क्वेश्चन भी पूछ लेता है सी एस एफ, ठीक है, अच्छे क्वेश्चन बनाता है। और जी शंकर स्वरूप, इनका नाम आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड ये दिया गया था नाइनटीन सिक्सटी वन में, किसको दिया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, बहुत बार रिपीट हुआ है, जी शंकर स्वरूप को। जी शंकर कुरूप ये एक्चुअली मलयालम राइटर थे, मलयालम राइटर थे, और एक बुक थी इनकी द बैम्बू फ्लूट, इसके लिए इनको दिया गया था ज्ञानपीठ अवार्ड। फर्स्ट जो ज्ञानपीठ अवार्ड है वो इनको दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following is celebrated as a festival of Sindhi community? तो कौन सा है? चलिहा साहिब, ये मनाया जाता है सिंधी फेस्टिवल के द्वारा, ठीक है। सोंगरन अगर आपने सुना हो, ये थाई का न्यू ईयर फेस्टिवल है, ये भी रिपीट हो चुका है बहुत बार एसएससी में, ठीक है।
ज्ञान पंचमी ये किसका है? ये जैन लोग मनाते हैं इसको, जैन का फेस्टिवल है एक तरह का। बेहंदी कलम फेस्टिवल ये कहाँ का है? ये बड़ा देख लेना, बेहंदी खलम फेस्टिवल ये कहाँ का है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which of the following years was the I N A Indian National Army formed? तो कौन से ईयर में हुई थी? 1942 में हुई थी। सब आपको पता होना चाहिए कहाँ पे हुई थी, सिंगापुर में फॉर्म हुई थी ये। इंपॉर्टेंट नाम पूछा जाए किसके द्वारा, तो मोहन सिंह थे एक, उनके द्वारा हुई थी 1942 में, तो आपको पता होना चाहिए। इसका मोटो पूछ लिया जाता है कभी, जो इंडियन नेशनल आर्मी उस टाइम पे फॉर्म हुई थी, इसका मोटो था यूनिटी, फेथ एंड सेक्रीफाइस। और इसी को उसके बाद जब ये 1942 में फॉर्म हो गई थी, 1943 में सुभाष चंद्र बोस जी ने इसको लीड किया था, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which state of India has the first mangrove pitta bird census has been launch? तो ये उड़ीसा में हुआ था, एक तरह के करंट अफेयर्स है, बहुत इंपॉर्टेंट उस टाइम पे हुआ था, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Who has achieved the distinction of becoming the, uh, becoming the first Indian to complete the prestigious ocean race Golden Globe race? तो भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which year was NSO formed by merging Central Statistic Office and National Sample Survey Office? तो एनएसओ एक फॉर्म हुआ था, ठीक है। तो पूछ रहा है कि वो कब फॉर्म हुआ था, जो सीएसओ है, सीएसओ और जो एनएसएसओ है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, इन दोनों को मर्ज करके एक बन गया था एनएसओ। तो पूछ लिया कब बना गया था, तो ये 2019 में बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which of the following states was the India's first artificial intelligence based digital Lok Adalat Lok Adalat started? तो ये भी एक करंट अफेयर्स का राजस्थान का है, बहुत इंपॉर्टेंट उस टाइम पे भी हुआ था ये, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। डिजिटल लोक अदालत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बताया गया, इंडिया का पहला कहाँ स्थापना हुई थी इसकी, किस स्टेट में स्टार्ट हुआ था, तो ये राजस्थान में हुआ था डिजिटल लोक अदालत, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Where has India's first liquor mirror telescope sorry liquid mirror telescope has been installed recently? तो ये भी करंट अफेयर्स का है, ठीक है। करंट अफेयर्स आप इग्नोर कर सकते हो, वो आपको रिसेंट के ही पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है। The provision related to the federal characteristics of India is related to which country? तो ये कहाँ से लिया गया फेडरल कैरेक्टरिस्टिक्स? भाई कनाडा से लिया गया था। ये सारे आपको बताना चाहिए कि फेडरल गवर्नमेंट सिस्टम जो हमारा होता है कौन से आर्टिकल में है, आर्टिकल 245 से, हमारा जो आर्टिकल 245 से 255 है, इसी में बताया गया जो सेंटर स्टेट का आ, क्या कहते हैं, जो केंद्र और राज्य का जो होता है सेंट्रल स्टेट रिलेशनशिप है, इसी के बारे में बताया गया है रिलेशनशिप का, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। बाकी सेवन शेड्यूल में भी हमारा बताया गया है जो सेंट्रल स्टेट का रिलेशनशिप होता है, इसी को फेडरल स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं और ये कनाडा के द्वारा लिया गया था। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following languages is not related to Andaman and Nicobar? Jarawa, Shompen है, ओंगेज, ये सारी हैं भाई। टोटो नहीं है, टोटो कहाँ की है? ये वेस्ट बंगाल में बोली जाती है ज़्यादातर, आपने देखी हो वेस्ट बंगाल के बॉर्डर में, ठीक है, और ट्राइबल पीपल के द्वारा। तो ये Toto is the right answer. ये अंडमान निकोबार की नहीं है, ठीक है। बाकी सारी है जरावा, शोम्पन, ये आपने पढ़ी होगी, पूछा गया है पहले, और ओंजे ये भी अंडमान एंड निकोबार की लैंग्वेजेस है, ठीक है।
साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान में ये सब बोली जाती है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following players is associated with para power lifting? Para लग गया, पैरा ओलंपिक्स आप समझते हो किसके लिए होता है ये? जो भी हमारे डिसेबिलिटी वाले एथलीट्स होते हैं ना, एथलीट्स विथ विद डिसेबिलिटी, आपने देखा होगा उनके लिए पैरा वाले गेम्स होते हैं, तो उसी के बारे में बताया गया। पैरा पावर लिफ्टिंग ये सुधीर के बारे में बताया गया, ये पैरा पावर लिफ्टिंग से एसोसिएटेड है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, जिसमें कुछ एक्सप्लेनेशन का नहीं होगा उसको ऐसे ही लेके चलेंगे, ठीक है। आप एक टाइम देखो, अटेम्प्ट करो, सोचो क्या है आंसर और जल्दी जल्दी इसको आगे ले चलेंगे, ठीक है। फिर है Prarthana Samaj was established by which of the following organisation? तो आत्माराम पांडुरंग, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है एसएससी का, सेम बता रहा हूँ ना मैं, वही सेम क्वेश्चन उठा के भाई यहाँ के वनडे एग्जाम्स में कुछ चेंज नहीं होता है। सेम जी के जी एस आप कुछ भी पढ़ रहे हो, अलग से कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। आत्माराम पांडुरंग में बॉम्बे ने किया था, यही पूछ लिया था कहाँ किया गया था, स्थापना हुई थी इसकी, और ईयर आपको पता होना चाहिए एटीन सिक्सटी सेवन में, ठीक है। आत्माराम पांडुरंग। नेक्स्ट पे चलते हैं। The word Sarvodaya was first use by who among the following? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा यूज हुआ था ये पहली बार 1908 में, सर्वोदय आपने पढ़ा होगा, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बाल गंगाधर तिलक और विनोबा भावे, ठीक है। कुछ बताना है इसमें भाई? देखो पंडित बाल गंगाधर तिलक, इन्होंने ही बताया था Swaraj is my birth right, है ना, सेल्फ रूल गवर्नमेंट के बारे में बताया गया था। विनोबा भावे भूदान मूवमेंट, राजेंद्र प्रसाद हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे हमारे इंडिया के, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी से सिक्सटी टू के बीच में। तो सारे आपको ऐसे पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which language has the famous travelogue named Rihala has been written in book form? बहुत इंपॉर्टेंट बुक है रिहाला, रिहाला सफरनामा किसके द्वारा लिखी गई है? इब्न बतूता थे एक, ये एक मोरक्को का ट्रेवलर था, ठीक है। पहले तो पूछ लिया था ये कहाँ का ट्रेवलर था, मोरक्को का था। रिहाला इसके द्वारा पूछी जाती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंडिया के किसके टाइम पीरियड के ये इंडिया में ट्रैवल हुआ था, तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड में आया था। तो जितने भी फॉरेन ट्रैवलर्स हैं वो सारे आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है तो रिहाला बुक ही पूछी है वो किस लैंग्वेजेस में है, तो ये अरेबिक में लिखी गई है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। Who has recently appointed as the, छोड़ देते हैं इसको। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which of the following state is the biosphere reserve Nanda Devi? तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व पूछ रहा है कहाँ पे है, तो ये उत्तराखंड में है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में है, जो गढ़वाल का डिस्ट्रिक्ट, चमोली गढ़वाल का डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे ये बायोस्फीयर रिजर्व नंदा देवी है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। फिर मिलिट्री एक्सरसाइज आ गया, तो मिलिट्री एक्सरसाइज से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। Ajay warrior United Kingdom UK के साथ होता है, ठीक है। थाईलैंड के साथ हम मैत्री एक्सरसाइज करते हैं एक, ये आपको पता होनी चाहिए। फ्रांस के साथ शक्ति हो गया, गरुण हो गया, वरुण हो गया, ये सारी करते हैं, ठीक है। और मैं कुछ बता देता हूँ, यूएसए के से हो गई, जैसे मैंने पहले बताया था, युद्ध अभ्यास, वज्र प्रहार, ये करते हैं, ठीक है। अफ्रीका से स्लिनेक्स वगैरह करते हैं। अभी एक और रिसेंट में एक्सरसाइज की गई है, ठीक है। जापान धर्मा गार्जियन हो गई, ठीक है। और नेपाल, नेपाल से सूर्य किरण करते हैं। हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज हैं उनके आपको सारे पता होने चाहिए, जैसे इंडोनेशिया हो गया, इंडोनेशिया से क्या करते हैं, गरुड़ शक्ति करते हैं, ठीक है। अभी बांग्लादेश, बांग्लादेश से क्या करते हैं, अभी काफ़ी सारे टेंशन हैं हमारी बांग्लादेश के साथ, तो इसके साथ संप्रीति एक्सरसाइज हम करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Who among the following is the youngest player to defeat world chess champion Magnus Carlsen? तो ये शतरंज के खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन कौन सी कंट्री के हैं, नॉर्वे का ही है, ठीक है। बहुत सारे अवार्ड जितने भी, अगर आपको कोई क्वेश्चन आ जाए कि ये अवार्ड किसने जीता है, मैग्नस कार्लसन का अगर नाम है उसमें, तो 90% चांस है कि मैग्नस कार्लसन ने ही वो अवार्ड जीता होगा, ठीक है। तो ये इंडिया के अभी यंगेस्ट प्लेयर था डी गुकेश, इन्होंने इसको हरा दिया गया था, हरा दिया था, ठीक है। आर प्रज्ञानंदा ने भी अभी किसी टूर्नामेंट में इनको हरा दिया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which year was the caste based census first started under S E C C? तो मैं बता दूं कास्ट बेस्ड सेंसस सिर्फ एक बार हुआ है, 1931 में हुआ है, ठीक है। इंडिपेंडेंट से पहले एक बार ब्रिटिश ने कराया गया था, एक हुट्टन थे, हुट्टन से ही नाम को आपको पता चल रहा होगा, गलत काम किया था इन्होंने, कास्ट सेंसस कराया था उस टाइम पे, ठीक है। और उसी टाइम हुआ, उसके बाद कभी नहीं कराया गया, ठीक है। ब्रिटिश रूल में 1931 में कराया गया था कास्ट सेंसस, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following algae is used as iodine? कौन सी होती है भाई, लेमिनेरिया पढ़ा है आपने, लेमिनेरिया होती है, ठीक है। ये बहुत रिच होता है, आयोडीन हो गया, आयरन हो गया एंड पोटेशियम हो गया, इन सब में बहुत रिच होता है, ठीक है। बेसिलस भी यूज होता है, एंटी एल्गल एक्टिविटी होती है इसकी, तो ये भी यूज होता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। In which state is the new year celebrated in the name of Vishu? Vishu Kerala का है, ओनम, विशु ये सारे केरला के हैं आपके। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which institute was established by Raja Ram Mohan Roy in 1815 AD? Vedanta college, Brahmo, ये सारे राजा राममोहन, अच्छा 1815 में कब हुआ था? देखो वेदांता कॉलेज ये भी राजा राममोहन रॉय का है, ब्राह्मो समाज भी है, आत्मीय सभा भी है, ये 1815 में किया गया था। आत्मीय सभा की स्थापना क्यों गई की गई थी? क्योंकि जो कास्टिज्म है या सोशल लेवल्स है उसके खिलाफ इन्होंने राजा राममोहन रॉय ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। बाकी ब्राह्मो समाज की आपको पता होना चाहिए 1828 में की थी कैलकाटा में। वेदांता कॉलेज 1825 में की गई थी इसकी स्थापना, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Who has the credit of being the first Indian woman to complete NASA's International Air and Space Program? तो पूछा फर्स्ट वुमेन कौन सी थी? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन अब नहीं रहा। NASA International Air and Space Program जिन्होंने कंप्लीट किया था फर्स्ट वुमेन, तो ये जाह्नवी धांगेती थी, इन्होंने ये इसे कंप्लीट किया था, ठीक है। तो इसका नाम आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं। In which state is the Nagi Nakti bird sanctuary? कहाँ पे है भाई? ये बिहार में है। ये क्वेश्चन पता होना चाहिए, नागी नकती बर्ड सेंचुरी, ठीक है। क्यों? टू द रीजन, अच्छा उस टाइम पे कलर बर्ड फेस्टिवल एक हुआ था, बट आपको पता होना चाहिए नागी नकती नागी नकती बर्ड सेंचुरी ये बिहार में है, जमुई डिस्ट्रिक्ट में।
नेक्स्ट पे चलते हैं। According to the according to which sect, uh, sect mentioned below it is impossible to acquire knowledge regarding nature even if even if it is impossible it is useless for attaining salvation. तो पूछ रहा है कि किसके द्वारा दिया गया था, ठीक है, तो ये याद ही करना पड़ेगा आपको। अजनाना संप्रदाय है, इनके द्वारा ये लिया गया था, ठीक है। ये चीज़ थोड़ी टफ हो जाती है, ये सेक्ट के बारे में पूछ रहा है कि ये लाइन किस सेक्ट में दी गई है, तो अजनाना संप्रदाय इसमें दी गई है, ठीक है। बाकी पंचतंत्र आजीविका सेक्ट आपने पढ़ा होगा, कहाँ पढ़ा है हमने ये? It was founded by Makkhali Gosal. भाई बुद्धा और वो पढ़ते हैं जब महावीरा तब आता है ना आजीविका सेक्ट, तो it was founded by Makkhali Gosal. Panchatantra sect Vishnu Narayan के द्वारा पंचतंत्र। नेक्स्ट पे चलते हैं। Cervavac vaccine is used in which of the following? Cirrhosis and liver cancer नहीं, सेरावैक किस लिए होती है? सर्विकल कैंसर के लिए फाइट करने के लिए होती है सेरावैक वैक्सीन, ठीक है। तो ये आपको याद करना पड़ेगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। Choose the year of establishment of the National Bank of for Agriculture and Rural Development. National Bank for Agriculture and Rural Development किसकी बात कर रहे हैं? नाबार्ड की। माई बाप है किसका? रूरल डेवलपमेंट बैंक्स का है। इसके हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए कहाँ पे है, मुंबई में है। इसको बनाने के लिए जो कमेटी बनाई गई थी, मैंने अभी आपको पहले भी डिस्कस किया था, बी शिवारमन कमेटी, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो 1982 में इस्टेब्लिश हुआ था। नेक्स्ट पे चलते हैं। Inspiration has been taken from the uh, from the constitution of which country for the provision of single citizenship under the Indian constitution. तो सिंगल सिटीजनशिप है जो, इसका प्रावधान कहाँ से लिया था? तो ये शायद रिपीटेड क्वेश्चन है, ब्रिटेन से लिया गया था, ठीक है। ब्रिटेन से मैं आपको बता दूँ और क्या था। एक तो रिट्स जो हम लोग पढ़ते हैं, पांच रिट्स, बाईकैमरलिज्म, कैबिनेट सिस्टम, ये सारे हमारे ब्रिटेन यूके से लिए गए थे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया था? जो कॉन्करेंट लिस्ट है स्टेट और सेंटर की, वो ली गई थी। आपने जॉइंट सिटिंग देखी होगी, लैंग्वेज होगी, जॉइंट सिटिंग हो गई जो आपकी है ना, दोनों हाउसेस की, उसके बारे में। कनाडा, यूनाइटेड स्टेट, यूएसए से बहुत कुछ लिया गया, फंडामेंटल राइट्स हो गए, जो जुडिशियल रिव्यू है, इम्पीचमेंट होता है जो हमारा प्रेसिडेंट का, ठीक है। और क्या हो गया, वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट हो गई जो, ये सारी यूएसए से ली गई है। तो ये आपको पॉलिटी में आपने सब कुछ पढ़ा होगा, तो ये आपको रिवाइज करना है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। What is the currency whose intrinsic metallic value is less than its face value? तो करेंसी होती है अलग अलग टाइप की, कह रहा है कि जो इंट्रिंसिक मेटेलिक वैल्यू है इसकी लेस है किसकी, फेस वैल्यू से। तो जैसे गोल्ड वगैरह हो गया, चांदी हो गया, उसके बारे में बताया गया है। जो टोकन करेंसी हम यूज़ करते हैं इसको टोकन करेंसी कहते हैं हम लोग। जैसे पेपर हो गया हमारे, डिजिटल कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, डिजिटल करेंसी हो गई, है ना, ये होते हैं टोकन करेंसी। बाकी जो फेस वैल्यू की बात करें, गोल्ड हो गया हमारे, है ना, डायमंड्स वगैरह हो गया, ये होते हैं एक्चुअली में फेस वैल्यू।
तो लेस होती है तो टोकन करेंसी की बात कर रहे हैं, इसके एग्जांपल मैं बता दूँ, जैसे पेपर करेंसी हो गया हमारे, ठीक है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, अभी मैंने बताया करेंसी हो गई जो डिजिटल करेंसी चल रही है, है ना, क्या कहते हैं उसे, बिटकॉइन वगैरह, वो सब। तो ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, कॉइन्स वगैरह, ये सारे टोकन करेंसी हमारे। नेक्स्ट चलते हैं, फिर कमेटी पे क्वेश्चन आ गया है, मैंने बताया ना कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है। Which committee gave suggestion regarding further strengthening the structure of regional rural banks by amending their organization and functions? तो ये शिवरमन कमेटी मत कर लेना, दंत वाला कमेटी है, ठीक है। इसी ने एक और सजेशन दिया था, एक और पूछा जाता है, इट प्रोवाइड द सजेशन किसके लिए, इन्होंने कहा था कि टू क्रेडिट, क्रेडिट करने के लिए बोला था लोगों को, क्या जो लोन बांटने के लिए कहा था इन्होंने, है ना, जो रूरल पीपल है उनको लोन बांटने के लिए इन्होंने इसी कमेटी के द्वारा दंत वाला कमेटी में बताया गया था कि लो इंटरेस्ट में जो रूरल पीपल है उनको बांटने के लिए आरआरबी की स्थापना की जाए, ठीक है। नरसिम्हन कमेटी ये इंडियन बैंकिंग सिस्टम की है, it is for Indian banking system, जो भी रिफॉर्म वगैरह थे उसके लिए नरसिम्हन कमेटी की स्थापना की गई थी। केलकर कमेटी जो टैक्स रिफॉर्म्स है हमारे उसके बारे में बताया गया, ठीक है। तो ऐसे आपको सारी कमिटीज़ इंपॉर्टेंट पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है Dewan Maniram Dutt, the leader of the revolution of 1857 is related to which of the following. तो अगर आपने नाम सुना हो देवान मनीराम दत्त, ये आसाम के बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविस्ट थे 1857 रिवोल्ट में। इन्होंने क्या किया था उस टाइम पे जो लोकल सपोर्ट होता है ना स्टेट का, वो इन्होंने खींचने की कोशिश की थी। इन्होंने जो टी गार्डन्स होते हैं आसाम वगैरह में, ये बहुत स्थापना इन्होंने उस टाइम पे की थी। तो ऐसी जो इंपॉर्टेंट नाम होते हैं, जैसे हम अभी तो हम बहुत सारे नाम पढ़ते हैं, जैसे बिहार में मैं बता दूं आपको कुंवर सिंह हो गए। 1857 रिवॉल्ट में आपने एक टॉपिक पढ़ा होगा जिसमें वो स्टेट से कौन इंडियन रिवॉल्ट खड़ा हुआ था, ठीक है। जैसे बिहार से कुंवर सिंह हो गए, कानपुर से कौन थे, नाना साहब थे हमारे, है ना, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई थी। वैसे ही आपको अगर आप पूछा जाए इंडियन लीडर कौन था, देवान मनीराम दत्त, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है और बहुत कम आपने पढ़ा होगा, पढ़ाते हैं लोग, ठीक है। तो पूछा भी जाता है। जैसे दिल्ली से हो गए, दिल्ली से कौन थे, बहादुर शाह फर्स्ट थे, ठीक है, उसका बता दिया, झांसी का बता दिया आपको, लखनऊ से पता होना चाहिए बेगम हजरत महल थी, बरेली से आपको पता होना चाहिए खान बहादुर खान थे। तो ये आपको सारे पता होना चाहिए कौन कौन सी इंडियन लीडर्स थे उस स्टेट के, ठीक है, उस डिस्ट्रिक्ट के, उस प्लेस के। नेक्स्ट चलते हैं। For the first time in Indian military history, which of the following women officer has been deployed in Siachen, the world first world's highest battlefield? तो हमें पता होना चाहिए सियाचिन ग्लेशियर भाई वर्ल्ड्स हाईएस्ट बैटलफील्ड है। और कैप्टन शिवा चौहान ये फर्स्ट इंडियन मिलिट्री ऑफिसर बनी थी, वुमेन ऑफिसर बनी थी जो वहाँ पे जिन्होंने डिप्लॉयड हुई थी और वहाँ पे ड्यूटी दी थी, ठीक है। सियाचिन ग्लेशियर हाईएस्ट बैटलफील्ड है वर्ल्ड का, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है which of the following, wait कितने क्वेश्चन रह गए, ओके, तो भाई बहुत सारे क्वेश्चन हैं अभी तो, जो कि यहाँ पे था, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी के बारे में पूछ रहा है कि which of the following articles is not included in the articles related to art, right to art equality provided under the constitution. तो कौन सा नहीं है आपको बताना चाहिए राइट टू इक्वालिटी के कौन कौन से होते हैं। अ, मैं इसकी ट्रिक भी बताई, आप मेरी कोई और वीडियो देखेंगे जाके तो आपको एक ट्रिक मिल जाएगी। ई पोर्ट से मैंने याद कराया है, ऐसे बताना चाहिए चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, चौदह से अट्ठारह ही वैसे ही देख लोगे तो article twenty is the right answer जो नहीं है इंक्लूडेड, ठीक है। आर्टिकल ट्वेंटी कौन सा है, ऑफेंस के बारे में बताता है, इसके बारे में, इसके बाद आता है एफ ओ एल ई सी, आपको बता देता हूँ, इक्वालिटी हो गया, प्रोहिबिशन हो गया, अपॉर्चुनिटी हो गया, अनटचेबिलिटी हो गया और टाइटल एबोल्यूशन हो गया, ठीक है। ऐसे आप सॉरी याद कर सकते हैं, ठीक है। Freedom, offence, life and liberty, education, case of arrest, तो ऐसे आप बाकी याद कर सकते हैं नाइनटीन से ट्वेंटी टू वाले, ठीक है। तो इसका राइट आंसर रहेगा आर्टिकल ट्वेंटी, जिसमें राइट टू इक्वालिटी का नहीं है, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी का कहाँ है, चौदह से अट्ठारह में। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following uh, Indian financial institution was established in September 1956 AD? LIC established हुई थी भाई, इंपॉर्टेंट ईयर है, याद कर लेना 1956 में एल आई सी, ठीक है। एस बी आई का पता होना चाहिए अट्ठारह सौ छः में, आर बी आई का नाइनटीन थर्टी फाइव में नेशनलाइज हुआ था, वो भी पता होना चाहिए। Which of the following states was medicine state was medicine from the sky launch, तो ये एक तरह की योजना थी भाई, तेलंगाना में लॉन्च हुई थी, ठीक है, medicine from the sky. Next पे चलते हैं। फिर मिलिट्री एक्सरसाइज पे क्वेश्चन आ गया है, पुणे में हुई थी, महाराष्ट्र में, तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, इग्नोर करो इसको। Under whose leadership has the celebration of the foundation day of the Supreme Court India has been started? तो भाई ये डी वाई चंद्रचूड़ हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के जज जज थे उनकी उस पर लीडरशिप में ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का फाउंडेशन डे। नेक्स्ट पे चलते हैं, जल्दी जल्दी कंप्लीट करते हैं इसको। Chhath Puja is mainly a festival over which state? Easy question है, बिहार का, ठीक है। Which wildlife sanctuary was recently in the news due to the death of six elephant due to hemorrhage septi, uh, septicemia? तो भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो गया, ठीक है, इसे इग्नोर करो। नेक्स्ट पे, which of the who was the first individual satyagrahi of India? तो इंपॉर्टेंट नाम है आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रह इन्हीं के द्वारा स्थापना हुई थी, इन्हीं को कहते हैं फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रही, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। The customs of India manuscript is related to which author? तो किसके द्वारा है भैया customs of India manuscript? Marco Polo, ये आपको पता होना चाहिए। इब्न बतूता का मैंने बता दिया, मोरक्को का ट्रैवलर था, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में। विलियम हॉकिंस भी एक फॉरेन ट्रैवलर है, इंग्लिशमैन था ये, और किसके टाइम पीरियड में आया था ये? जहांगीर के टाइम पीरियड में आया था, यही पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रिपीट हुआ है विलियम हॉकिंस का, ठीक है, इंग्लिशमैन था। इब्न बतूता का मैंने बता दिया, मोहम्मद बिन तुगलक।
इब्न बतूता को एक्चुअली में इससे कंपेयर किया जाता है मार्को पोलो से, कि मार्को पोलो चाइना में बहुत ट्रैवल किया ट्रैवल किया था इसने, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Based on the information available till August 2023, what is the total number of biosphere reserve areas in India? अट्ठारह है भाई, अभी भी अट्ठारह है, ठीक है। इसमें तो पता होना चाहिए बारह जो हैं वो अभी यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व में आ गए हैं, ठीक है, यूनेस्को की बायोस्फीयर रिजर्व लिस्ट में। नेक्स्ट पे चलते हैं। Recently the government of India has decided to use drones to monitor illegal liquor manufacturing. तो कहाँ हो सकता है, आपको ऑप्शन देख के लगता है उत्तराखंड में होगा, यूपी में होगा या एमपी में होगा। यहाँ कहीं भी बैन नहीं है भाई। बैन कहाँ है? बिहार में है। बिहार में लिकर और मैन्युफैक्चरिंग बैन है, ठीक है। तो इसी को मॉनिटर करने के लिए ड्रोन्स को यूज़ किया गया है, वैसे बहुत कम है बट इलीगली बहुत डिस्ट्रीब्यूट होती है बिहार में, तो उसी को मॉनिटर करने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था कि जो दारू वगैरह है उसको मैन्युफैक्चर ना किया जाए इलीगल। नेक्स्ट पे चलते हैं। Who has recently got the credit of becoming the first woman to fly a Sukhoi fly fighter plane on foreign soil? तो अवनी चतुर्वेदी बहुत इंपॉर्टेंट नाम है और उस टाइम पे भी हुआ था बहुत, ये स्क्वाड्रन लीडर है, ठीक है। इन्होंने पहली बार सुखोई उड़ाया गया था, शायद आपने वीडियो भी देखी होगी, बहुत वायरल हुई थी उस टाइम पे। सुखोई फाइटर प्लेन इन्होंने उड़ाया था फॉरेन सॉइल में, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। At which of the following places was the first meeting of the Congress Socialist Party held? तो पहली मीटिंग कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की कहाँ हुई थी? ये पटना में हुई थी इन 1934, ठीक है। किसके द्वारा हुई थी अगर आपसे पूछा है? जेपी नारायण, जयप्रकाश नारायण, इनके अंडर ये पहली मीटिंग हुई थी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following is the year related to the establishment of Brahmo Samaj? Brahmo Samaj पे मैंने बता दिया, बहुत सारे क्वेश्चन आ जाए। राजा राममोहन रॉय के द्वारा हुई थी और कब हुई थी? 1828 में हुई थी, ठीक है। तो ये आपको ईयर आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following affects the credit worthiness of commercial banks when CPR increase? तो आपको याद करना पड़ेगा मैनीफोल्ड रिडक्शन होता है, ठीक है। जैसे मैनीफोल्ड रिडक्शन अब मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ इसको, मल्टीफोल्ड इंक्रीज होता है इसमें क्या होता है, प्रोडक्शन जो गुड्स एंड सर्विसेज है जब उसकी प्रोडक्शन बढ़ जाती है किसी कंट्री में तो इसे मल्टीफोल्ड इंक्रीज कहते हैं, ठीक है। तो आप इसको डायरेक्ट याद कर सकते हैं डेफिनेशन की तरह से, मैनीफोल्ड रिडक्शन होता है, ठीक है, जो किसको अफेक्ट करता है, जो कमर्शियल बैंक्स होती हैं उनकी क्रेडिट को अफेक्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following use is used in making bread? तो कौन सा होता है? सैक्रोमाइसिस, आपने पढ़ा होगा। बेकर्स ईस्ट सुना है आपने, इसी को कहते हैं बेकर्स ईस्ट, ठीक है। डफ बनाता है ये ब्रेड का, तो ये ब्रेड बनाने के काम आता है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। What is correct in the context of Modhera village? Modhera village बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इंडिया का पहला सोलर पावर्ड विलेज है, ठीक है, ये आपको याद करना होगा और पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे चलते हैं।
Recently popular Manisha Kalyan is related to, ये फुटबॉल से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट नाम है, फुटबॉल से रिलेटेड है। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो यही सारे क्वेश्चन है भाई, देखो मैंने आपको करा दिए जितने क्वेश्चन मिले। अगर आप प्रीवियस पेपर कवर भी करेंगे आपको यही सारे सेम क्वेश्चन मिलेंगे, है ना, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया था ये, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन करा दिए, कितने क्वेश्चन थे, अराउंड सिक्सटी फाइव या सिक्स कुछ क्वेश्चन थे, ठीक है। तो कितने पच्चीस क्वेश्चन आते हैं आपके, ठीक है, पच्चीस क्वेश्चन आते हैं। तो ये सारे मैंने करा दिए आपको, ठीक है। बाकी एक वीडियो अलग से बनाना चाहूँ तो बना, बाद में देख लेंगे हम, ठीक है। अब आपको अगर आपने पूरा गो थ्रू किया है, अगर आपने कंप्लीट वीडियो देखी है तो आपको एक आइडिया मिल गया है कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे मिलिट्री, आप आपको देर से देख के पता चला, सेंसस हो गया, मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई, ठीक है। और जो मिलिट्री से ही इंपॉर्टेंट नेम्स हैं, ठीक है, जैसे फर्स्ट वुमेंस का बता दिया गया था, ठीक है, ऐसे ही पूछ सकते हैं परेड में किसने स्थापना की, किसने लीड किया था कंटीजेंट, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो मिलिट्री एरिया का वो जो क्वेश्चन है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। स्पोर्ट्स से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, कमिटीज हो गई, कमिटीज हो गई, थोड़ा बैंक में स्थापना की गई बात की गई है ना, आर्टिकल्स की बात की गई है, शेड्यूल्स, आर्टिकल्स, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं। जो वनडे एग्जाम में पूछा जाता है सेम सेट ऑफ क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें भी, ठीक है। लेवल पता ही चल गया होगा, ईजी टू मॉडरेट ही है लेवल इसका भी, ठीक है। बाकी मैं आपको डाल दूंगा ये सारे प्रीवियस जो पेपर हैं आपके वो टेलीग्राम पे डाल दूंगा और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप वो ज्वाइन कर लो आराम से, ठीक है। और सॉल्व कर लेना एक बार बाकी सेक्शंस भी, ठीक है। और कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में डाल देना, और कुछ चाहिए होगा तो भी कमेंट सेक्शन में डाल देना, बाकी आपकी पूरी हेल्प कर दी जाएगी, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.